नमस्ते दोस्तों, Bochemphy bhai के क्लास में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं chapter 3 metals and non metals. ये वीडियो बनाने के लिए मैंने बहुत मेहनत की है और मैंने बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके लिए इस वीडियो में कवर किए हैं। ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत काम में आने वाली है। इस वीडियो के अंदर हम physical properties के बारे में डिस्कस करने वाले हैं metals and non metals की। अपने आसपास आप बहुत सारी चीज़ें देख लो। अगर आप अभी बाथरूम में बैठे हो तो आपका नल देख लो, ऊपर पंखा देख लो जो कि मेटल का बना हुआ है। आप जो ऑक्सीजन ब्रीद इन करते हो या आपके हाथ में अभी जो पेंसिल है वो है नॉन मेटल। नाइन्थ क्लास से आप एलिमेंट्स के बारे में पढ़ते आ रहे हो और आपको पता है एलिमेंट्स हम कैसे क्लासीफाई करते हैं, metals, non metals and metalloids में। 118 एलिमेंट्स है और 118 में से 93 एलिमेंट्स मेटल्स है। बाकी के जो एलिमेंट्स बच गए हैं वो है Non Metals, करीबन 18 Non Metals है और कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जो मेटल की भी तरह बिहेव करते हैं और नॉन मेटल की तरह भी बिहेव करते हैं। ये वही दोस्तों की तरह है जो यहाँ की बातें वहाँ करते हैं और वहाँ की बातें यहाँ करते हैं। इन्हें हम कहते हैं मेटलॉइड्स। करीबन 7 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो मेटलॉइड्स है। हाँ, सुबह के 4 बज गए और मेरे को अभी 1 घंटे के बाद जिम जाना है। जिम जाके मैं बॉडी बनाऊंगा, ठीक है। उस जिम जाने से पहले मैं चाहता हूँ कि मैं आपको कुछ जनरल physical properties के बारे में सिखा दूँ। जनरल physical properties के बारे में अगर हम डिस्कस करते हैं तो सबसे पहले Metals के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Metals डक्टाइल होते हैं, यानी कि Metals को आप थिन वायर में कन्वर्ट कर सकते हो। मेटल की इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं डक्टिलिटी। Metals मेलिएबल होते हैं, दैट मीन्स Metals को आप थिन शीट्स में हैमर कर सकते हो। मेटल की इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं मेलिएबिलिटी। आप क्लास में जब बोर होते हो तो फिर आप क्या करते हो, बेल बजने का इंतज़ार करते हो ना। बस तो मेटल सोनरस होते हैं और मेटल रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं, टंग टंग। पीरियड अभी ओवर नहीं हुआ है, आगे डिस्कस करते हैं। तो metals good conductor of heat and electricity होते हैं। ये भाई का हाथ अभी जल जाएगा अगर इसने ये पिन नहीं छोड़ी, क्योंकि वो हीट कंडक्ट कर रहा है और कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी भी करते हैं। इसकी तरह आपको करंट ना लगे, इसीलिए हमारे घर के अंदर जो वायर होते हैं उसके ऊपर PVC, that is polyvinyl chloride का कोटिंग किया हुआ होता है। मेटल लस्ट्रस होता है, दैट इज शाइनी। ये देखो, ये चमकता दमकता खाली बॉल, काश ये पैसों से भरा हुआ होता। चलो कोई नहीं, Metals को देने की बहुत आदत होती है। Metals इलेक्ट्रॉन दे देते हैं और वो कैटायंस फॉर्म कर लेते हैं, इसीलिए Metals कैटायंस फॉर्म करते हैं। Metals जनरली हार्ड होते हैं और उनकी high melting and boiling point होते हैं। आगे हम कुछ आपको और ज़्यादा जनरल physical properties के बारे में बताते हैं, लेकिन अब वो Non Metals की होगी। Non Metals क्या, जैसे Metals के आगे आपने जो डक्टाइल थे, मेलिएबल थे, लस्ट्रस थे, तो बस नॉन मेटल के आगे नॉन लगा दीजिए और आपकी प्रॉपर्टीज़ हो जाएगी Non Metals की। Like they are non ductile, non malleable, वो poor conductor of heat and electricity होते हैं। Non sonorous and non lustrous generally soft होते हैं, उनको आप मारोगे तो पाउडरी मास में ब्रेक हो जाएंगे।
ठीक है, आगे बढ़ने से पहले आप ये वीडियो को अगर वो पसंद आ रही है तो आप इसको लाइक ज़रूर कर देना। ठीक है, आगे अगर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कुछ Metals के बारे में। Metals जो डक्टाइल होते हैं उनमें समावेश होता है गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर। आपको पता है गोल्ड के एक ग्राम पीस से आप दो किलोमीटर लंबा वायर बना सकते हो। ठीक है, इसी में प्लेटिनम भी बहुत ज़्यादा डक्टाइल होता है और सिल्वर भी बहुत डक्टाइल होता है। ये मेलिएबल भी होता है और इसीलिए इनको हम ज्वेलरी बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं, क्योंकि हम इनको कोई भी शेप दे सकते हैं, इनके अंदर हम दूसरे स्टोन्स को भी अटैच कर सकते हैं। दूसरा ये बहुत शाइनी होते हैं, लस्ट्रस होते हैं और इसीलिए भी इनको हम ज्वेलरी बनाने के लिए यूज़ करते हैं। फिर कुछ Metals ऐसे होते हैं जिससे हम बर्तन बनाते हैं, क्योंकि ये बहुत अच्छे conductor of heat and electricity होते हैं, like aluminium, silver, copper. Okay, अब जो बारी आती है वो है एक्सेप्शनल केसेस की, जो metals and non metals show करते हैं। कुछ Metals तो ऐसे होते हैं जिसको आप चाकू से काट सकते हो। अभी हमने ये देखा कि Metals तो हार्ड होते हैं, उनका high melting and boiling point होता है, सही सुना आपने। लेकिन कुछ Metals ऐसे होते हैं जिसको हम नाइफ से कट कर सकते हैं। ये देखो सोडियम को भाई ने कैसे चाकू से काट दिया, पोटेशियम को भी ये चाकू से काट सकते हैं, और इन्हीं के साथ लिथियम, लिथियम भी एक ऐसा एलिमेंट है जिसको हम नाइफ से इजीली कट कर सकते हैं। कुछ एलिमेंट्स तो, कुछ Metals तो ऐसे होते हैं जो बहुत poor conductor of heat and electricity होते हैं, जैसे कि लेड एंड मर्क्यूरी। इनको पता नहीं क्यों लेकिन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करनी पसंद नहीं आती होगी मे बी, या हीट कंडक्ट करनी पसंद नहीं आती होगी। एक चीज़ हमेशा याद रखना, मर्क्यूरी एक ऐसा मेटल है जो लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। कि ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार आता है और आप इसको सही लिख के आना। कुछ और एक्सेप्शनल केसेस की अगर बात करें तो सबसे पहले आ जाता है ब्रोमाइन। ब्रोमाइन जनरली लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, जबकि Non Metals कैसे होते हैं, या तो सॉलिड होते हैं या गैस होते हैं। लेकिन ब्रोमीन एक ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड है रूम टेम्परेचर पे। आयोडीन एक ऐसा नॉन मेटल है जो लस्ट्रस है। अभी तो हमने ये देखा कि नॉन मेटल नॉन लस्ट्रस होते हैं, लेकिन दोस्तों याद रखो आयोडीन एक लस्ट्रस होता है। बात करते हैं कार्बन की, तो कार्बन अलग-अलग फॉर्म में होता है और इनके अलग-अलग फॉर्म को बोलते हैं allotrope. Example graphite and diamond. Graphite आपके हाथ में अगर पेंसिल है तो वो ग्रेफाइट का एग्जाम्पल है। इसको कभी भी आप इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में मत डालना वरना आपको करंट आ जाएगा। और डायमंड, डायमंड किसको नहीं पसंद, मुझे भी तो डायमंड बहुत पसंद है। I guess आपको भी अच्छा लगता होगा। ये हार्डेस्ट नोन एलिमेंट है ऑन दिस अर्थ। इसका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हाई होता है। अगर कुछ और एक्सेप्शनल केसेस के बारे में बात करें तो सबसे पहले आ जाता है गैलियम एंड सीजियम, दोनों एक ही कैटेगरी के। इनका मेल्टिंग पॉइंट इतना लो है कि आप हाथ में रखो और पिघल जाते हैं। ये देखो भाई साहब ने गैलियम को पकड़ लिया और गैलियम पिघलना शुरू हो गया।
अब हम आगे डिस्कस करने वाले हैं कुछ और प्रॉपर्टीज़ के बारे में, लेकिन वो अभी नहीं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि वो होगी केमिकल प्रॉपर्टीज़। ठीक है दोस्तों, मम्मी मुझे बुला रहे हैं, उनके साथ सब्जी लेने जाना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ये वीडियो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना।